नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, junior accountant 2023 writ petition को लेकर के अपडेट लेकर आए हैं इस वीडियो में। दोस्तों, आज हमारी junior accountant की पहली याचिका पर सुनवाई हुई। कृष्ण कुमार एंड अदर्स वाली पिटीशन पर आज सुनवाई हुई थी और सुनवाई में कोर्ट के द्वारा क्या आदेश जारी किए गए हैं वो आपको इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, आज जो सुनवाई हुई उसमें कोर्ट ने जो है उत्तर कुंजी को लेकर के जो चुनौती कोर्ट में दी गई है उस पर राज्य सरकार और कर्मचारी चयन बोर्ड से जवाब मांगा है। जस्टिस अनूप कुमार ने इसके आदेश दिए हैं। तो अभी केवल जो है नोटिस हुआ है, एक तरीके से कर्मचारी चयन बोर्ड और राज्य सरकार से जवाब मांगा गया है। अब कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से उनके जो सरकारी वकील होंगे उनके तरफ से अपना जवाब आएगा, बोर्ड का जवाब आएगा। और यहाँ पर हमने मांग की है कि जो मान्यता प्राप्त बुक्स हैं, जो ऑथेंटिक बुक्स हैं, उनसे अगर देखा जाए तो बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर सही है और उनको आंसर की में गलत आंसर दिया गया है। तो इसलिए ये मांग रखी गई है कैंडिडेट्स की ओर से कि जो क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस के उत्तर बदल दिए गए हैं या डिलीट कर दिए गए हैं, तो उन प्रश्नों को रिव्यू करके परिणाम को पुनः जारी किया जाए। दोस्तों, यहाँ पर ध्यान रहे कि परिणाम केवल पिटिशनर्स का जारी किया जाएगा, रिवाइज यानी कि जो रिवाइज रिजल्ट है वो केवल पिटिशनर्स का ही कोर्ट के आदेश से जारी होता है। तो कई कैंडिडेट्स ये सोचते हैं कि कुछ लोगों ने पिटीशन लगा दी है तो हमें पिटीशन लगाने की ज़रूरत नहीं है, हमारा भी रिजल्ट जो है अपने आप ही रिवाइज हो जाएगा। पूरी भर्ती का रिजल्ट कोर्ट कभी भी रिवाइज नहीं करवाता है जब तक कि बहुत बड़े स्तर पर पेपरों में गड़बड़ी ना हो गई हो या बहुत सारी अनियमितताएं पाई गई हो। तो यहाँ पर पिटिशनर्स का रिजल्ट रिवाइज होगा दोस्तों। अब दोस्तों आपको बता दें कि अभी तक junior accountant मामले में हमारी तीन पिटिशंस फाइल हो चुकी है, जिन्होंने भी कल तक डॉक्यूमेंट्स भेजे थे, कल या परसों तक, सॉरी कल नहीं परसों तक जिन्होंने डॉक्यूमेंट भेजे थे उन सब की पिटीशन फाइल हो गई है। बाकी के जो कैंडिडेट्स हैं उनकी भी पिटीशन स्क्रूटनी में भेज दी गई है, स्क्रूटनी में जो है आपकी फाइल गई है और मंडे तक वो भी आप ये समझें कि लिस्टेड हो जाएगी कोर्ट में। तो जो भी कैंडिडेट्स मंडे वाली जो पिटीशन है उसमें ऐड होना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, ये व्हाट्सएप का क्यूआर कोड है, इसको स्कैन कीजिए, एक व्हाट्सएप का ग्रुप आपको मिलेगा, व्हाट्सएप का लिंक मिलेगा, वहाँ जा कर के आप JRA टाइप करें। JRA टाइप करते ही आपको एक फॉर्म दे दिया जाएगा, उस फॉर्म को फिलअप करके साथ में जो डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं वो भेजने हैं। फॉर्म को फिलअप करना है अच्छी तरीके से और साथ में आपको फ़ीस जमा करानी है और आपको मंडे की जो पिटीशन है उसमें आपको शामिल कर लिया जाएगा। तो मंडे वाली पिटीशन में शामिल होने के लिए अभी आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ भी मिल जाएगा और उसके बाद आप नेक्स्ट पिटीशन में ऐड कर लिए जाएंगे।
दोस्तों, चैट में बहुत ज़्यादा सवाल जवाब नहीं होंगे, केवल आप अपना फॉर्म फिलअप करके भेज सकते हैं। और भी जो क्वेरी है छोटी मोटी, अगर कोई डाउट है तो वो पूछ सकते हैं। ज़्यादा लंबा डिस्कशन चैट में नहीं होगा, ये आपको पहले बता दें, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स लंबी चैट करने के लिए इधर उधर के बेफिजूल के क्वेश्चंस पूछते हैं, तो उन क्वेश्चंस के लिए समय नहीं है। अगर आप पिटीशन में ऐड होना चाहते हैं तो आप डॉक्यूमेंट्स भेजिए और अपने आप को पिटीशन में शामिल करवाइए। इससे ज़्यादा डिस्कशन नहीं होगा। जैसे और पिटीशन फाइल हुई है और इन पर सुनवाई भी चल रही है, केस अब ऑफिशियली शुरू हो गया है। और ध्यान रहे कि अभी तक junior accountant मामले में तीन पिटीशन जो लगी है वो सिर्फ हमारी ही पिटीशंस लगी है और नेक्स्ट वीक में और सुनवाई होने जा रही है इस मामले में। डेली बेसिस पर आप देखेंगे कि अगले वीक में बहुत सारी याचिकाओं पर सुनवाई होगी, तो जल्द से जल्द इसका निर्णय कराने का प्रयास करेंगे और कैंडिडेट्स का रिजल्ट रिवाइज करवाने का पूरा प्रयास करेंगे। ऑथेंटिक प्रूफ सारे रख दिए गए हैं। अब एक्सपर्ट कमेटी क्या इस पर अपनी रिपोर्ट देती है, कितने क्वेश्चंस चेंज होते हैं, उनके अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट रिवाइज हो जाएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें आगे आने वाली अपडेट्स के लिए। धन्यवाद।